हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel R K Munim chemistry classes पर। आरपीएससी ने जो है नया सिलेबस जो है स्कूल लेक्चर का वो डाल दिया है साइट पे, और उसमें जो है कुछ चेंजेस हैं। जो पहले सिलेबस था उसके कंपैरिजन में कुछ चेंजेस हैं, देख लेते हैं हम कि क्या-क्या चेंजेस हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमने फिजिकल ले रखा है। फिजिकल में अगर हम बात करें सबसे पहले Kinetics है, Solution है। अब देखिए यहाँ पर जो मैं आपको पढ़ाऊँगा वो भी मैंने साथ में इंक्लूड कर रखा है। Kinetics मैंने आपको पढ़ा दिया है, Solution मैंने आपको पढ़ा दिया, Mole Concept जो है, क्योंकि Solution को समझने के लिए Mole Concept पहले पता होना चाहिए, तो Mole Concept जो है बेसिक्स है वो मैंने आपको अलग से पढ़ा दिया, ठीक है। उसके बाद इलेक्ट्रो हमने कंप्लीट कर लिया है, Ionic Equilibrium कंप्लीट कर लिया है, थर्मो हमारा कंप्लीट हो गया। तो देखिए ये जो पाँच यूनिट हैं ये हमने कंप्लीट कर लिए हैं, ये ऑलरेडी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। और अच्छी बात यह है कि इसमें जो है कोई चेंजेस नहीं हुआ है सिलेबस में, मतलब ऐसा नहीं है कि जो हमने पढ़ लिया था उसको हटा दिया है। तो अगर यहाँ पर हटाता तो हमें प्रॉब्लम हो सकती थी। ये पाँच यूनिट मैंने आपको पढ़ा दिए हैं और ये सिलेबस में एज it is हैं जैसे पहले थे। इसके बाद अगर हम बात करें फिजिकल में ही Atomic Structure मैंने स्टार्ट कर दिया था और बीच में कुछ टाइम से मैं वीडियो नहीं डाल पाया था, मेरी कुछ पर्सनल प्रॉब्लम थी, तो अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, अब हम रेगुलर क्लास लेंगे, ठीक है। Atomic Structure, उसके बाद क्वांटम। यहाँ पर जो नया टॉपिक ऐड किया है वो है सॉलिड स्टेट। अब देखिए हालांकि सॉलिड स्टेट का जो कुछ बेसिक्स थ्योरी होती है वो केमिकल बॉन्डिंग में दे रखी थी, जैसे आपके जो बैंड स्ट्रक्चर है या टाइप्स ऑफ सॉलिड को हम जब डिवाइड करते हैं, इंसुलेटर, कंडक्टर, सेमीकंडक्टर, उसके बाद सुपर कंडक्टर, ये पहले दे रखा था, इसको हटा दिया है। और अब जो प्योर सॉलिड स्टेट है, जैसे जिसमें packing fraction, density of solid, types of crystals, वो सारी चीज़ दे रखी है। लेकिन फिर भी क्योंकि बेसिक जो होगा वो हम पूरा पढ़ेंगे, चाहे सिलेबस में मेंशन हो या ना हो। मैंने आपको पहले ही कहा था कि कई चीज़ें होता है सिलेबस में मेंशन नहीं होती है लेकिन उस पर क्वेश्चंस आते हैं। जैसे मान लीजिए Thermodynamics है, वहाँ पर थर्मोकेमिस्ट्री का ही मेंशन नहीं है लेकिन उस पर क्वेश्चन आते हैं, तो वो अंडरस्टूड है। तो वहाँ पर आपको ये सोचने की ज़रूरत नहीं कि सिलेबस में वो चीज़ मेंशन है या नहीं। तो ये हमारा सीक्वेंस रहने वाला है। यहाँ पर हम सिलेबस देख रहे हैं तो सॉलिड स्टेट जो है, फिजिकल केमिस्ट्री की बात करें तो सॉलिड स्टेट जो है वो एक एक्स्ट्रा टॉपिक जो है वो ऐड किया है। देखिए कई स्टूडेंट जो है थोड़ा टेंशन ले रहे हैं कि भाई सिलेबस चेंज हो गया। मेरे हिसाब से ये अच्छी बात है। अच्छी बात का मतलब ये कि कई टॉपिक ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा हमारे काम के नहीं होते, वो पहले ऐड थे, और कुछ टॉपिक जो काम के हैं वो ऐड नहीं थे, तो इस बार करेक्शन हुआ है। तो जैसे सॉलिड स्टेट बेसिक टॉपिक्स है, अब आप स्कूल लेक्चर बन रहे हैं तो आप इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाएंगे तो वहाँ पर सॉलिड स्टेट आपको आना चाहिए, ठीक है। अच्छा टॉपिक है, पढ़ेंगे हम इसको। Atomic Structure के बाद क्वांटम पढ़ेंगे, क्वांटम के बाद सॉलिड स्टेट हम पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद सरफेस केमिस्ट्री पहले ही दे रखा था सिलेबस में। स्पेक्ट्रोस्कोपी, स्पेक्ट्रोस्कोपी का हम फिजिकल के साथ ही पढ़ लेंगे। तो एक ये हमारा सेक्शन हो जाएगा फिजिकल केमिस्ट्री का। तो अगर हम देखें मोटा मोटा तो फिजिकल केमिस्ट्री में हमारे दस टॉपिक हैं।
Kinetics Solution, ये देखिए ये Mole Concept को अलग से टॉपिक काउंट करने की जरूरत नहीं, बेसिक्स है, एक क्लास में मैंने इसको कंप्लीट कर दिया था, ठीक है। Kinetics Solution, electro Ionic Equilibrium, thermo, तो ये पाँच टॉपिक तो मैंने करवा दिए हैं। उसके बाद फिजिकल में जो पाँच टॉपिक बच रहे हैं वो है Atomic Structure, quantum, solid state, surface chemistry और स्पेक्ट्रोस्कोपी। ये पाँच टॉपिक हमारे बच रहे हैं। तो इसके बाद यही हमारा सीक्वेंस रहने वाला है। तो अगर हम ओवरऑल Syllabus की बात करें तो जिसमें अप्रॉक्सीमेटली दस, हालाँकि स्पेक्ट्रोस्कोपी अलग ब्रांच है लेकिन उसको फिजिकल में काउंट कर लेते हैं यहाँ पर, तो दस टॉपिक फिजिकल के हैं जिसमें से हमने पाँच कर लिए। काफ़ी कम Syllabus हुआ है हमारा, लेकिन कोई बात नहीं, अब समय हमारे पास कम बचा है तो हम उसको स्पीड अप करेंगे। इसके बाद अगर मैं बात करूँ इनऑर्गेनिक की, तो इनऑर्गेनिक में पीरियोडिसिटी, पीरियोडिसिटी मतलब आप इसको पीरियोडिक टेबल कह सकते हैं या पीरियोडिसिटी इन प्रॉपर्टीज़ कह सकते हैं, ठीक है, पीरियोडिसिटी इन प्रॉपर्टीज़। उसके बाद केमिकल बॉन्डिंग, केमिकल बॉन्डिंग के बाद D block and coordination chemistry. हालाँकि इसको आप चाहो तो अलग-अलग कर सकते हो, लेकिन मैंने कंबाइन कर दिया। डी ब्लॉक और कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री को मैंने एक ही यूनिट माना है। तो यहाँ पर पीरियोडिसिटी, केमिकल बॉन्डिंग, उसके बाद डी ब्लॉक, कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री, तीन यूनिट हो गए। चौथा पी ब्लॉक और एफ ब्लॉक। अब यहाँ पर पी ब्लॉक जो है पहले Syllabus में मेंशन नहीं था, ये Syllabus में क्या है ऐड किया है। अब आप देखेंगे इलेवन ट्वेल्थ में पी ब्लॉक अच्छे से दे रखा है। तो पी ब्लॉक एक बेसिक टॉपिक है, हालाँकि कॉम्पिटिशन में बहुत ज़्यादा प्रीफर नहीं करते पी ब्लॉक को क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन यहाँ पर पी ब्लॉक क्योंकि बेसिक्स है, आपको आना चाहिए, तो यहाँ ऐड हुआ है, अच्छी बात है। अब देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे पी ब्लॉक, अगर आप पुराना Syllabus देखेंगे तो उसमें पी ब्लॉक नहीं था, लेकिन उसकी जगह इनऑर्गेनिक वाला सेक्शन कहें तो वहाँ पर आप कह सकते हैं सुपर हैवी एलिमेंट्स दे रखे थे। तो सुपर हैवी एलिमेंट्स इतने कॉमन नहीं है अकॉर्डिंग टू इलेवन ट्वेल्थ की बात करें तो सुपर एलि-, सुपर हैवी एलिमेंट जो है पहले Syllabus में दे रखे थे उसको हटा दिया है, उसकी जगह हम कहें तो क्या दे रखा है पी ब्लॉक। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि पी ब्लॉक ऐड हुआ है और सुपर हैवी एलिमेंट जो है वो हटा दिया है। तो अगर हम प्योर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करें तो ये बेसिक हमारे पाँच यूनिट है, periodicity, chemical bonding, D block and coordination chemistry, P block और F block. D block coordination chemistry को हमने एक साथ लिया है। तो अगर हम मोटा मोटा Syllabus देखें तो दस यूनिट हमने फिजिकल की मान ली और पाँच यूनिट हमने इनऑर्गेनिक की मान ली, जिसमें से पाँच हो गई हमारी, पाँच फिजिकल की बच रही है और पाँच इनऑर्गेनिक की बच रही है। उसके बाद बाकी जितने भी टॉपिक्स बच गए हैं उन सबको मैंने एक अलग कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है, जिसमें आप मैक्सिमम ऑर्गेनिक है और कुछ टॉपिक डिफरेंट्स हैं जो ऑर्गेनिक में नहीं आते, फिर भी मैंने इसको एक अलग कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है। अब यहाँ पर आपको मैं एक बात बता दूँ कि ये जो टॉपिक्स मैंने डिसाइड किए हैं या जो सीक्वेंस बनाया है ये उस अकॉर्डिंग बनाया है जो मैं आपको पढ़ाऊंगा, जिस सीक्वेंस में मैं आपको पढ़ाऊंगा उसके अकॉर्डिंग है। आरपीएससी ने जो Syllabus दिया जिसमें मैंने आपको पहले भी कहा था कि Kinetics दो तीन जगह दे रखा है या Thermodynamics दो तीन जगह, दो तीन जगह से मतलब है, ट्वेल्थ लेवल में भी दे रखा है, ग्रेजुएशन लेवल में भी दे रखा है और पीजी लेवल में भी दे रखा है। तो वहाँ पर मैंने उसके अकॉर्डिंग ना करके मेरे अकॉर्डिंग करा है। अब जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है वो ये है, पुराना जो Syllabus था उसमें एक चीज़ मेंशन थी कि टेन प्लस टू जो है ट्वेल्थ लेवल में फिफ्टी फाइव क्वेश्चंस आएंगे, ग्रेजुएशन में 55 क्वेश्चन आएंगे और जो एमएससी का जो पोर्शन है, पीजी का जो पोर्शन है, उसमें 10 क्वेश्चन आएंगे। मतलब टोटल जो हैं वो आपके 120 क्वेश्चन आएंगे केमिस्ट्री के। लेकिन इस बार आरपीएससी ने ऐसा मेंशन नहीं किया है, तो अगर हम पुराना मान के चलें तो वैसा ही रहेगा, लेकिन इस बार आप ये मान के चल सकते हैं कि 120 केमिस्ट्री के क्वेश्चन आएंगे, लेकिन वहाँ पर ऐसी रिजिडिटी मेरे हिसाब से नहीं रहेगी कि इसमें से इतने क्वेश्चन देने या इसमें से इतने। कहने का मतलब है टेन प्लस टू में फिफ्टी फाइव है तो फिफ्टी फाइव के वो फिफ्टी भी कर सकता है, वो सिक्सटी भी कर सकता है। ग्रेजुएशन के वो फिफ्टी भी कर सकता है, सिक्सटी भी कर सकता है। और ऐसे एमएससी के टेन की जगह फिफ्टीन भी कर सकता है और एट सेवन भी कर सकता है। टेन तो एटलीस्ट इतने तो होने चाहिए। तो कहने का मतलब है थोड़ा वो फ्लेक्सिबिलिटी का बहुत ज़्यादा नहीं करेगा। अब आप ये मत सोचने लग जाना कि भाई साइकोलॉजी के क्वेश्चन कम ज़्यादा हो सकते हैं या केमिस्ट्री के, इतनी वो चेंजेस नहीं करेगा, लेकिन केमिस्ट्री में वो थोड़ा वेरिएशन कर सकता है, ठीक है। ये इनऑर्गेनिक होगा। इसके बाद हम ऑर्गेनिक की अगर हम बात करें तो देखिए, अगर आपको ध्यान हो तो पिछली बार मैंने आपसे कहा था कि आपके सिलेबस में मेंशन नहीं है, लेकिन मैं आपको जीओसी पढ़ाऊंगा ही पढ़ाऊंगा। दो टॉपिक मैंने आपको कहा था अपनी तरफ से पढ़ाऊंगा। एक था आपके Mole Concept जो कि मेंशन नहीं है, वो मैंने आपको पढ़ा दिया है। एक मैंने कहा था जीओसी जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपको पढ़ाऊंगा, क्योंकि जब आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री स्टार्ट करेंगे तो बेसिक्स आपके क्लियर होने चाहिए। तो पहले जो है जीओसी या इस टाइप से कोई टॉपिक मेंशन नहीं था सिलेबस में, लेकिन अब आरपीएससी ने जो है इंटरमीडिएट्स, रिएक्शन इंटरमीडिएट्स जो है वो स्पेशली मेंशन कर दिया है सिलेबस में। तो अगर ये मेंशन आरपीएससी नहीं भी करती तो भी मैं आपको जो है जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ाता, उसमें रिएक्शन इंटरमीडिएट आते ही आते आपके, ठीक है। इसके बाद जो है next reaction mechanism. Reaction mechanism क्योंकि बेसिक है वो आपके सारे टाइप ऑफ मैकेनिज्म का हम इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, लेकिन स्पेशली जो मेंशन कर रखा है आपके सिलेबस में वो है S N one, S N two, S N I, E one और ई टू। एल्किल हैलाइड के रेफरेंस में दे रखा है S N one, S N two, S N I, E one और ई टू। बाकी हम और मैकेनिज्म भी देखेंगे, लेकिन इस फो-, स्पेशल फोकस हमारा इस पे रहेगा। उसके बाद स्टीरियो केमिस्ट्री दे रखा है। देखिए स्टीरियो केमिस्ट्री में basically R S nomenclature, E Z nomenclature, conformation, ethane की, ब्यूटेन की और साइक्लोहेक्सेन की, ये दे रखी है। पहले जो है सिलेबस में एल्केन के साथ दे रखा था कॉन्फॉर्मेशन या आर एस नॉमेनक्लेचर, वो इस बार स्टीरियो में कर दिया क्योंकि जो बेटर है भाई एल्केन एल्केन एल्काइन अलग है, वो आपके रिएक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से, स्टीरियो केमिस्ट्री अलग है। तो स्टीरियो केमिस्ट्री में बेसिकली आपके कॉन्फॉर्मेशन दे रखा है, उसके अलावा नॉमेनक्लेचर दे रखे हैं, आर एस ई जेड नॉमेनक्लेचर दे रखे हैं, वो हम सबको देखें, उन सबको हम देखेंगे। इसके बाद एरोमेटिसिटी एंड एरिन्स। एरोमेटिसिटी का मतलब क्या है कि एरोमेटिसिटी क्या होती है क्या नहीं होती है वो देखना है हमको कि एरोमेटिसिटी की कंडीशंस क्या होती है। इसके बाद एरिन्स, एरिन्स का मतलब बेंजीन और एल्काइल एरिन्स। एल्काइल एरिन्स का मतलब जैसे टॉलिन हो गया फॉर एग्जांपल, तो बेंजीन और एल्काइल बेंजीन की हमको प्रिपरेशन, केमिकल रिएक्शन, ये सब हमको देखनी है, ठीक है। तो ये एक यूनिट हो जाएगी अलग से। इसके बाद है एल्केन, एल्किन्स, एल्काइंस। अब यहाँ पर क्या है, देखिए जीओसी में इंटरमीडिएट पहले मेंशन नहीं था, अब ऐड हो गया है। तो हमने क्या देखा कि यहाँ पर सॉलिड स्टेट ऐड हुआ, यहाँ पर पी ब्लॉक ऐड हुआ और यहाँ पर इंटरमीडिएट्स ऐड हो गए, ठीक है। और हटा क्या अभी तक हमने देखा सुपर हैवी एलिमेंट्स हट गया।
इसके बाद अगर हम बात करें एल्केन, एल्किन, एल्काइंस, पुराना जो सिलेबस था उसमें एल्केन, एल्किन और एल्काडाइन्स दे रखे थे, या सिंपल कहें तो डाइइन्स दे रखे थे। एल्केन, एल्किन और डाइइन, एल्काइन नहीं दे रखा था, जो कि थोड़ा ऑड लग रहा था कि भाई एल्केन एल्किन है लेकिन एल्काइन नहीं है। यहाँ पर एल्केन्स भी हैं, एल्किन्स भी और एल्काइन ऐड कर दिया है, और एल्काइन ऐड करने के साथ जो है डाइइन्स जो है वो हटा दिया है सिलेबस में से। डाइइन पहले मेंशन था, उसको हटा के क्या ऐड कर दिया है, एल्काइन। तो ये थोड़ा मेरे हिसाब से बेटर है और अच्छा डिसीजन है कि भाई डाइइन के कंपैरिजन में एल्काइन होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद है हेलो एल्केन्स। देखिए आरपीएससी ने इन सबको एक यूनिट में ले रखा है, मैं मेरे हिसाब से मैंने इनको डिवाइड कर रखा है, कोई बहुत ज़्यादा आपको परेशान होने की जरूरत नहीं, पढ़ना हमको सबको ही है। अब आप चाहे इसको ऊपर लिख दें नीचे लिख दें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। हमारा सीक्वेंस क्या रहेगा टॉपिक वाइज, जो मुझे कॉम्बिनेशन लगे उसके हिसाब से मैंने उसको फिट कर दिया है टॉपिक को। इसके बाद है हेलो एल्केन्स, ठीक है, छोटा सा टॉपिक है। इसके बाद एल्कोहल जो है पहले मेंशन नहीं था, एल्कोहल जो है पहले मेंशन नहीं था, एल्कोहल को एक्स्ट्रा ऐड किया है आरपीएससी ने, ठीक है। तो ये जो बॉक्स बना रखे हैं मैंने स्क्वायर बॉक्स, ये आपके वो टॉपिक हैं जो एक्स्ट्रा ऐड हुए हैं। तो अगर हम देखें तो solid state, P block, intermediate alkyne और एल्कोहल, ये ऐड हुए हैं। इसके अलावा हटे क्या हैं, सुपर हैवी एलिमेंट हटाए, डाइइन्स हटे हैं और alpha beta unsaturated aldehydes and ketones, ये तीन टॉपिक बेसिकली हटे हैं, ठीक है। ये तीन टॉपिक हटे हैं और ये आपके चार पांच टॉपिक ऐड हुए हैं, ठीक है। बाकी जो मेन सिलेबस है वो वैसा का वैसा है, ठीक है। एल्कोहल, फिनॉल, ईथर, इपॉक्साइड। इसके बाद है एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स। अब एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स के बाद हमने लिया है नेम रिएक्शन, क्योंकि जो मेनली नेम रिएक्शन है वो सारी की सारी एल्डिहाइड और कीटोन पे बेस्ड है। इसके बाद है carboxylic acids and their derivatives, halo nitro amino arenes and diazonium salts. अब देखिए डाइजोनियम सॉल्ट इंपॉर्टेंट है, छोटा सा, लेकिन इसकी जो जितनी भी रिएक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जाती है। पेरिसाइक्लिक रिएक्शन अच्छा टॉपिक है, एमएससी का टॉपिक है। फोटोकेमिस्ट्री, अब देखिए यहाँ पर फोटोकेमिस्ट्री पूरा नहीं है, आपके स्पेशली मेंशन है photo organic photochemistry of alkenes, केवल एल्कीन की ऑर्गेनिक फोटोकेमिस्ट्री है, तो बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं है, छोटा सा टॉपिक है, एक दिन में खत्म हो जाएगा। बायोमोलिक्यूल्स अच्छा टॉपिक है, बड़ा टॉपिक है। ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स, उसके बाद पॉलीमर्स, पॉलीमर के बाद ड्रग और ड्रग के बाद एनवायरमेंटल केमिस्ट्री। तो देखा जाए तो ये बेसिकली हम इसको ऑर्गेनिक में काउंट नहीं कर सकते, फिर भी मैंने यहाँ मेंशन कर दिया है पॉलीमर, ड्रग्स और एनवायरमेंटल केमिस्ट्री। अब देखा जाए तो मोटा मोटा thirty two thirty three topics दे रखे हैं, क्योंकि मैंने कुछ टॉपिक अलग भी कर रखे हैं, कुछ मर्ज भी कर रखे हैं, तो वो एक रफ आइडिया है कि thirty two thirty three topics है। अब यहाँ पर आप देखेंगे एनवायरमेंटल केमिस्ट्री है, ड्रग्स है, ये एक एक दिन में कंप्लीट हो जाएंगे, तो बहुत ज़्यादा आपको नंबर के पॉइंट ऑफ व्यू से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि भाई थर्टी थ्री टॉपिक्स हैं और हमारे पाँच हैं, क्योंकि ये जितने भी हमारे टॉपिक्स हैं ये सब बड़े बड़े टॉपिक थे। थर्मो बड़ा टॉपिक था, इलेक्ट्रो बड़ा टॉपिक था, Kinetics बड़ा टॉपिक था, हालांकि Solution Ionic Equilibrium इतने बड़े नहीं थे। अब जो आपके जो टॉपिक्स बच रहे हैं वो बहुत बड़े टॉपिक नहीं है, जैसे एक देखा जाए तो कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री थोड़ा बड़ा टॉपिक है, बाकी स्पेक्ट्रोस्कोपी में तीन स्पेक्ट्रोस्कोपी है तो थोड़ा हमको टाइम लगेगा। बाकी के जो टॉपिक बच रहे हैं, अब जैसे Atomic Structure की बात करें तो एक मैंने आपको वीडियो बता दिया है, दो वीडियो में और पढ़ाऊंगा, उसमें थ्योरी कंप्लीट हो जाएगी Atomic Structure की। उसके बाद प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ज़्यादा number of questions atomic structure में नहीं है जितने कंपेरेटिवली Kinetics, थर्मो या इलेक्ट्रो में थे। तो वहाँ पर हमको नंबर ऑफ क्वेश्चंस के जो वीडियो हैं वो भी हमारे कम हो जाएंगे। तो अब जो है हमको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। एक बात मैं आपको और बता दूँ, जो एग्ज़ाम की जो डेट है वो आपके टेंटेटिव जो डेट है, कैलेंडर में जो डेट है वो आ गई है सेकेंड वीक ऑफ अक्टूबर। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि जो नॉर्मल जो था कि भाई टेंटेटिव डेट है वो नवंबर में डिसाइड थी, लेकिन थोड़ा चेंजेस कर दिया क्योंकि पहले सेकंड ग्रेड पहले होने वाला था और फर्स्ट ग्रेड बाद में होने वाला था, लेकिन आरपीएससी ने चेंज करके फर्स्ट ग्रेड को पहले कर दिया और सेकंड ग्रेड को बाद में कर दिया। और फर्स्ट ग्रेड की जो टेंटेटिव डेट है वो है सेकेंड वीक ऑफ अक्टूबर। तो मेरी जो है पूरी की पूरी कोशिश रहेगी कि आपका जो सिलेबस है वो 15 से लेके 20 अगस्त तक कंप्लीट हो जाए। ठीक है, मेरी कोशिश रहेगी पूरी की पूरी कि 15 से 20 अगस्त तक आपका जो कोर्स है वो कंप्लीट हो जाए। साथ के साथ जो मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा, मेरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको कंप्लीट नोट्स जो है वो भी आपको 15 टू 20 अगस्त तक कंप्लीट प्रोवाइड करा दूं। कोशिश रहेगी कि 15 को ही करवा दूं और 15 को ही मैं आपको थ्योरी जो जितने भी वीडियो हैं, जितना भी सिलेबस है वो कवर करा दूं, लेकिन हो सकता है 2-4 दिन आगे पीछे हो जाएं। तो अब क्योंकि मैंने आपको पहले जब कहा था कि नोट्स जो है 30 सितंबर तक अवेलेबल कराऊंगा और जो आपको सिलेबस कराऊंगा वो भी 30 सितंबर के अप्रॉक्स हमारा आइडिया था, लेकिन क्योंकि डेट पहले आ गई है, मैं क्योंकि अभी बिजी था तो आप काफ़ी जो है स्टूडेंट्स जो है वो नर्वस हो रहे थे कि सर डेट पहले आ गई है। नर्वस होने की या टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कोई भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि सर टाइम कम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए बहुत टाइम है अभी, कोई टाइम की कमी नहीं है, क्योंकि जब मैंने 2013 में जो बैच पढ़ाया था वो मैंने डेढ़ महीने में, 2 महीने में, ढाई महीने में कवर कर दिया था और वो बच्चे भी सिलेक्ट हुए थे। तो ऐसी बात नहीं है कि टाइम की कमी है, बस ये है कि जो मैंने आपको स्ट्रेटेजी बताई थी, जो मैंने आपको जितनी भी स्ट्रेटेजी बताई है, पढ़ने का तरीका बताया कि ऐसे ऐसे पढ़ना है और रिवीजन करना है, वो अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो आपको दिक्कत नहीं होगी। और जो वो फॉलो नहीं कर रहे हैं और वो ये सोच रहे हैं कि भाई हमारा सिलेबस कंप्लीट होगा उसके बाद हम रिवीजन शुरू करेंगे, वो फिर बाद में एक्सक्यूज़ देंगे कि सर हमको रिवीजन के लिए टाइम कम मिला था। मैंने आपसे पहले ही कहा था कि रिवीजन आपको ऐसा नहीं है कि जब सिलेबस कंप्लीट हो जाए तभी करना है, जितना भी टॉपिक हो रहे हैं, जितना भी मैटर हो रहा है, उनका साथ के साथ आपको रिवीजन करना है। तो यहाँ पर जो भी सिलेबस में चेंजेस हुए थे वो मैंने आपको यहाँ बता दिए हैं, और जो भी इंफॉर्मेशन होगी मैं आपको टाइम टू टाइम बता दूंगा कैसे आपको तैयारी करनी है, स्ट्रेटेजी की मैं आपको एक, एक वीडियो और मैं जल्दी से जल्दी अवेलेबल करा दूंगा, और जो आपका टॉपिक चल रहा था Atomic Structure वो भी हम जल्दी से जल्दी कंटिन्यू करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब हमारी रेगुलर क्लास रहेगी और टारगेट हमारा रहेगा 15 से 20 अगस्त तक जो है हम हमारा सिलेबस जो है कंप्लीट कर लें। और स्ट्रेटेजी क्या रखनी है, आगे की तैयारी कैसे रखनी है, क्योंकि डेट पहले आ गई है, वो मैं आपको टाइम टू टाइम वीडियो बना के आपको बताता रहूँगा। आज के लिए इतना ही। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।